हेलो एवरीवन, examwarrior में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम Bihar police से संबंधित geography के मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्नों को देखेंगे जो अक्सर एग्जाम में पूछे जाते हैं। और अगर आप इसका pdf चाहते हैं तो ज्वाइन कीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स या कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, गंगा की सहायक नदियां जो नीचे वर्णित हैं कौन उत्तर की ओर प्रवाहित होती हैं, यानी कौन सी नदी है जो उत्तर की ओर बहते हुए गंगा में आकर मिलती है। पहले हम गंगा की बात करते हैं तो गंगा नदी का उद्गम कहाँ से होता है? गंगोत्री ग्लेशियर से, और यह पांच राज्यों में बहते हुए बंगाल की खाड़ी में आकर गिरती है। कहाँ पे गिरती है? बंगाल की खाड़ी में आकर गिरती है और पांच राज्यों में बहती है। कौन कौन से राज्य हैं ये? उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, पश्चिम बंगाल और झारखंड। आप इसको भी ध्यान रखिए, ये भी प्रश्न बनता है। और इसमें कुछ नदियां आकर मिलती हैं जो गंगा की सहायक नदियां कहलाती हैं। देखिए, कुछ इधर से आके मिलती हैं और कुछ इधर से आके मिलती हैं। जो इधर से आके मिलती नदियां हैं ये दक्षिण की ओर बहती हैं, और जो इधर की ओर नदियां आके मिलती हैं ये उत्तर की ओर प्रवाहित होती हैं। ठीक है, तो कौन सी नदी है? ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, सोन नदी। सोन नदी का उद्गम अमरकंटक पहाड़ी से होता है और ये गंगा नदी में आकर मिलती है। कहाँ पे? आरा भोजपुर के पास या गंगा नदी में आकर मिलती है। और सोन नदी पर एक बांध है, आप इसको ध्यान रखिएगा, बाण सागर बांध। कौन सा? बाण सागर बांध कहाँ पे है? सोन नदी पे है, आप इसको भी ध्यान रखिए। बाकी कोसी, घाघरा, गंडक ये दक्षिण की ओर बहती हैं। ठीक है, दक्षिण की ओर बहने वाली नदियां हैं। अगला प्रश्न है, सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला ताप्ती तथा इस नदी के बीच स्थित है। इसको ध्यान से समझिएगा। देखिए, पहले है विंध्याचल पर्वत श्रेणी, उसके बाद नर्मदा नदी बहती है। कौन सी नदी? नर्मदा नदी बहती है। उसके बाद है सतपुड़ा, सतपुड़ा पर्वत श्रेणी और उसके नीचे बहती है ताप्ती नदी। कौन सी नदी? ताप्ती नदी। अब पूछ रहा है ताप्ती नदी और किसके बीच में सतपुड़ा स्थित है, तो नर्मदा नदी के बीच में स्थित है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए यहाँ पे क्या है, सतपुड़ा पर्वत रेंज है। और हम बात करें नर्मदा नदी की, तो नर्मदा नदी कहाँ से निकलती है? तो ये अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है, मध्य प्रदेश से यह निकलती है। और इसकी लंबाई कितनी है? 1312 किलोमीटर इसकी लंबाई है। और ये पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे लंबी नदी है। कहाँ पे गिरती है ये? अरब सागर में जाकर गिरती है। और इस पे कुछ जलप्रपात हैं। एक है धुआं जल, धुआंधार जलप्रपात। धुआंधार जलप्रपात किस पे है? तो म-, नर्मदा नदी पे है। और किस राज्य में है? तो मध्य प्रदेश राज्य में है। और एक है इंदिरा, इंदिरा सागर बांध, तो इस ये भी नर्मदा नदी पे है, मध्य प्रदेश में। एक है सरदार सरोवर बांध, ये भी नर्मदा नदी पे है, तो किस राज्य में? गुजरात राज्य में है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। और जो ये नर्मदा नदी है ये भ्रंश घाटी की नदी है और ये एस्चुरी का निर्माण करती है। पूछा जाता है कि कौन सी नदी एस्चुरी का निर्माण करती है, तो नर्मदा और ताप्ती दोनों नदियां ये एस्चुरी यानी ज्वार नदमुख का निर्माण करती हैं। बाकी और जो नदियां हैं वो डेल्टा का निर्माण करती हैं। आप इतना इसके बारे में ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी राष्ट्रीय समुद्री उद्यान कहाँ पे स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये पोर्ट ब्लेयर में स्थित है, अंडमान निकोबार में स्थित है।
अब पिरोटन द्वीप कहाँ है? तो तमिलनाडु में है, सॉरी पिरोटन द्वीप कहाँ है? तो गुजरात राज्य में है। और रामेश्वरम कहाँ पे है? तो ये तमिलनाडु में है। गंगा सागर द्वीप कहाँ है? तो ये पश्चिम बंगाल में है। कुछ और राष्ट्रीय उद्यानों की बात करते हैं हम, आप मैं रिवीजन करवा दे रहा हूँ, आप ध्यान से सुनिएगा। वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? तो बिहार राज्य में है। पन्ना राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? मध्य प्रदेश में। कान्हा कहाँ पे है? मध्य प्रदेश में। पेंच राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में। नामदफा राष्ट्रीय उद्यान अरुणाचल प्रदेश में। सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? उड़ीसा में। मैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है वही रिवीजन करवा रहा हूँ, ये अक्सर एग्जाम में पूछा जाता है। ओरंग राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? असम में है। गिर राष्ट्रीय उद्यान जो एशियाई शेरों के लिए प्रसिद्ध है कहाँ पे है? गुजरात में। गुरु घासीदास राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे है? छत्तीसगढ़। केबुल लामजाओ जो तैरता हुआ राष्ट्रीय उद्यान है कहाँ पे है? मणिपुर में है। भीतरकनिका कहाँ पे है? तो उड़ीसा राज्य में है। आप इतना इसको बारे में ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसका रिवीजन जरूर कर लीजिएगा। अगला है, नीचे दिए गए स्तंभों में से राज्यों के नाम और वहां अवस्थित न्यूक्लियर रिएक्टर के नाम दिए गए हैं, सही मिलान दिए गए विकल्प में क्या है? देखिए परमाणु संयंत्र दिए गए हैं और पूछ रहा है कि किस राज्य में स्थित है। पहले बताइए परमाणु ऊर्जा आयोग की स्थापना कब हुई थी? 1948 में हुई थी। किसने की थी? तो होमी जहांगीर भाभा ने की थी। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। और भारत का पहला परमाणु रिएक्टर कौन सा था? तारापुर। तारापुर था ये। कहाँ पे है ये? महाराष्ट्र में है। आप इसको भी ध्यान रखिए। अब आते हैं प्रश्न पे, कर्नाटक कहाँ, कर्नाटक में कौन सा है? तो कैगा स्थित है। तमिलनाडु में कौन सा स्थित है? तो तमिलनाडु में कुडनकुलम स्थित है। और तमिलनाडु में एक और स्थित है कलपक्कम। कौन सा? कलपक्कम स्थित है। और उत्तर प्रदेश में कौन सा है? नरौरा। गुजरात में कौन सा है? काकरापार। आप इसको भी ध्यान रखिए। इतना सारा मैंने बता दिया, आप इसको जरूर ध्यान रखिएगा। आप इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए। मिलान लीजिएगा आप लोग एक बार। अगला है, पृथ्वी पर विषुवतीय व्यास लगभग कितना है? तो पृथ्वी पर विषुवतीय व्यास पूछा। देखिए मान लीजिए पृथ्वी है, व्यास क्या होता है? जो बीचों बीच रेखा जा रही है, किससे क्या कहते हैं? भूमध्य रेखी, भूमध्य रेखा या विषुवतीय रेखा। जीरो डिग्री को क्या कहते हैं? भूमध्य रेखा कहते हैं। और इसका व्यास पूछा, यही व्यास होता है, ठीक है। तो ये पृथ्वी का व्यास कितना है? तो बारह हजार सात सौ छप्पन है। तो लगभग पूछा कितना है? बारह हजार सात सौ पचास। ऑप्शन बीस का करेक्ट आंसर हो जाएगा। ध्यान रखिए कभी कभी त्रिज्या भी पूछ लेता है, तो इसी का आधा कर देंगे तो त्रिज्या निकल के आ जाएगी, ठीक है। और ये साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश को क्या कहते हैं? तो कर्क रेखा। और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश क्या कहते हैं? मकर रेखा। आप इसको भी ध्यान रखिए। अगला प्रश्न है, दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग अटल सुरंग मनाली को डैश से जोड़ती है। ध्यान रखिए, दुनिया की सबसे लंबी राजमार्ग सुरंग कौन सी है? तो अटल सुरंग है। और ये मनाली को लेह से जोड़ती है, मनाली को लेह से जोड़ती है, लेकिन लेह ऑप्शन में नहीं है, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, लाहौल स्पीति। और इसका निर्माण किसने करवाया था? तो बीआरओ ने इसका निर्माण करवाया है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। सीमा सड़क संगठन ने इसका निर्माण करवाया था। और इसकी लंबाई कितनी है? तो 9 किलोमीटर इसकी लंबाई है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, सबसे अंदर भूमि द्वारा घिरा पत्तन है? पत्तन मतलब बंदरगाह, कौन सा है? ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, विशाखापत्तनम बंदरगाह। और ये विशाखापत्तनम बंदरगाह ये सबसे गहरा बंदरगाह है। भारत का सबसे गहरा बंदरगाह कौन सा है? तो विशाखापत्तनम है। एन्नौर बंदरगाह की बात करें तो कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। और तूतीकोरन कहाँ पे है? ये भी तमिलनाडु में है। कांडला कहाँ पे है? कांडला कहाँ पे है? गुजरात राज्य में है। और इसका नाम अब बदल गया है, कांडला का क्या हो गया है? पंडित दीनदयाल उपाध्याय बंदरगाह इसका नाम रखा गया, आप इसको भी ध्यान रखिए। अगर पूछा जाए सबसे बड़ा, भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन सा है? तो मुंबई है। मुंबई भारत का सबसे बड़ा बंदरगाह है। और बात करें कि, कि भारत का कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है, कृत्रिम यानी मैन मेड कौन सा है? तो चेन्नई बंदरगाह। आप इसको भी ध्यान रखिए, इससे भी प्रश्न बनता है। नेक्स्ट है फिजी की राजधानी कौन सी है? देख लेते हैं फिजी की राजधानी कौन सी है, तो ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा सुआ। सुआ जो है ये फिजी की राजधानी है। फिजी प्रशांत महासागर का देश है, महासागर में स्थित है ये। नेक्स्ट है पोर्ट लुइस। पोर्ट लुइस पूछ रहा है कहाँ की है, तो मॉरिशस की है। और परा परामारिबो कहाँ का है? ये सूरीनाम की राजधानी है, ठीक है, सूरीनाम की राजधानी है। और किंगस्टन ये कहाँ की? जमैका की राजधानी है, जमैका की, जहां से हुसैन बोल्ट आते हैं, जमैका की राजधानी है ये। नेक्स्ट है भारत की सर्वप्रथम वन्य जीव संरक्षण परियोजना का नाम था। पूछ रहा है भारत का, भारत की सर्वप्रथम वन्य जीव संरक्षण परियोजना कौन सी थी? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा हंगुल परियोजना। यह कब आई थी? तो 1970 में, 1970 में। और 1970 में कस्तूरी मृग परियोजना भी आई थी, 1970 में कस्तूरी मृग परियोजना। मैं कुछ और परियोजना का नाम बता रहा हूं, आप इसको रिवीजन कर लीजिएगा। एक है गिर सिंह परियोजना। गिर सिंह परियोजना कब आई थी? 1972 में आई थी। और बाघ परियोजना बहुत पूछा जाता है, टाइगर परियोजना कब आया था? तो 1973 में आया था। कछुआ परियोजना कब आया था? 1975 में आया था। गैंडा यानी राइनो परियोजना कब आया था? 1987 में आया था। और हाथी परियोजना ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, उन्नीस सौ बानवे में आया था। और गिद्ध संरक्षण परियोजना कब आया था? 2006 में आया था। और हिम तेंदुआ परियोजना कब आया था? 2009 में आया था। आप इतना ध्यान रखिएगा, इससे प्रश्न बनता है, इन्वायरमेंट में भी इससे प्रश्न बनता है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित नदियों में से कौन सी नदी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है? देख लेते हैं कौन सी नदी अफ्रीका में स्थित नहीं है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, हडसन नदी, ये अफ्रीका महाद्वीप में स्थित नहीं है। तो कहाँ पे स्थित है? तो ये यूएसए में स्थित है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। जाम्बेजी नदी कहाँ पे है? ये जाम्बेजी नदी ये अफ्रीका महाद्वीप में है। और लिम्पोपो नदी ये भी है, नील नदी भी ये भी है। जो जो जाम्बेजी नदी है इस पे एक बांध है, करीबा बांध, ठीक है, करीबा बांध इसी पे है। और विक्टोरिया जलप्रपात, विक्टोरिया जलप्रपात भी जाम्बेजी नदी पर है। एक है विक्टोरिया झील, वो तो जलप्रपात हो गया, और विक्टोरिया झील की एक है विक्टोरिया झील, ये दोनों अलग हैं। विक्टोरिया झील से ही नील नदी का, यहाँ से नील नदी निकलती है विक्टोरिया झील से। और ये जो लिम्पोपो नदी है, लिम्पोपो नदी ये मकर रेखा को दो बार काटती है। पूछा जाता है मकर रेखा को दो बार काटने वाली नदी कौन सी है? तो लिम्पोपो नदी है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला है, यह एक गर्म धा, गर्म धारा है, यानी गर्म जलधारा पूछा है तो कौन सा है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा आप गल्फ स्ट्रीम धारा। गल्फ स्ट्रीम जो है ये गर्म जलधारा। बाकी क्यूराइल, कैनरीज, हम्बोल्ट ये क्या है, कैसी जलधारा है? तो ये ठंडी जलधारा है, आप इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, उस देश को इंगित करें जहां से ब्रह्मपुत्र नदी नहीं गुजरती है। ध्यान, इसको ध्यान से समझिएगा। करा है उस देश को इंगित करें जहां ब्रह्मपुत्र नदी नहीं गुजरती। पहले हम ब्रह्मपुत्र के बारे में समझते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी कहां से निकलती है? तिब्बत से निकलती है। तिब्बत में मानसरोवर झील के पास से निकलती है। एक हिमनद है वहां पे, चेमांग युंग डुंग, क्या नाम है? चेमांग युंग डुंग हिमनद से यह निकलती है। यहां से निकल के तिब्बत में से क्या कहते हैं? सांगपो कहते हैं। तिब्बत में क्या कहते हैं? आप ध्यान से सुनिएगा, तिब्बत में से सांगपो कहते हैं। उसके बाद ये बहते हुए नामचा पर्वत पर्वत से ये भारत में प्रवेश करती है। किस दर्रे से? यांगयाप दर्रा से। किस दर्रे से? यांगयाप दर्रे से यह भारत में प्रवेश करती है। जब ये प्रवेश करती है तो इसे अरुणाचल प्रदेश में क्या कहा जाता है? इसे दिहांग कहा जाता है। क्या कहा जाता है? दिहांग के नाम से जाना जाता है ब्रह्मपुत्र नदी को। उसके बाद असम में इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। असम में इसे ब्रह्मपुत्र के नाम से जाना जाता है। उसके बाद उसके बाद ये बांग्लादेश में, बांग्लादेश में इसे किस नाम से जाना जाता है? तो बांग्लादेश में इसे जमुना के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? जमुना के नाम से। और उसके बाद ये इसमें आके मिलती है गंगा की, गंगा मिलती है आके। गंगा को बांग्लादेश में क्या कहते हैं? पद्मा। तो पद्मा आके मिलती है इसमें, और ये मेघना के नाम से जो है बंगा, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। आप देखिए, समझिए, तिब्बत से निकली, इसे तिब्बत में क्या कहते हैं? सांगपो कहा जाता है। उसके बाद ये यांगयाप दर्रा से भारत में प्रवेश की, तो और इसे अरुणाचल प्रदेश में क्या कहा गया? दिहांग कहा गया। और फिर ये ब्रह्मपुत्र कब कहलाई? असम में इसे ब्रह्मपुत्र कहा गया। और बांग्लादेश में इसे क्या कहा गया? जमुना कहा गया। और ये किस नाम से गिरी जो है बंगाल बंगाल की खाड़ी में? तो मेघना नाम से यह गिरी। आप इसको ध्यान रखिएगा। तो ये किससे नहीं है? तो म्यांमार से नहीं है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, म्यांमार से यह नहीं गुजरती है। ठीक है दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो लाइक, शेयर और कमेंट भी करें। और इसके पहले की वीडियो हमने geography के previous year question को करा दिया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो प्लीज चैनल पर जाके देख सकते हैं और आपके लिए बहुत हेल्पफुल होगी वो। ठीक है, आगे देखते हैं। पश्चिम बंगाल में होने वाले मानसून पूर्व की वर्षा को कहते हैं, यानी जो मानसून पूर्व वर्षा होती है उसे पश्चिम बंगाल में क्या कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, काल वैसाखी या नॉर्वेस्टर कहा जाता है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। चेरी ब्लॉसम कहाँ कहा जाता है? तो इसे कर्नाटक में चेरी ब्लॉसम कहा जाता है। चाय वर्षा कहाँ कहा जाता है? असम में कहा जाता है। और आम्र वर्षा एक पूछा जाता है, आम्र वर्षा कहाँ कहा जाता है? तो आम्र वर्षा केरल में कहा जाता है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, रबी की फसल की कटाई का मौसम इसमें होता है। तो रबी की फसल की कटाई का मौसम कौन सा होता है? तो मार्च अप्रैल में कटाई होती है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। रबी की फसल की बात करें तो इसकी बुआई कब होती है? तो अक्टूबर नवंबर में इसकी बुआई होती है। और कौन सी फसल आती है इसमें? गेहूं, गेहूं, चना, सरसों इसमें आते हैं। और खरीफ की बात करें तो खरीफ में कौन कौन सी फसल आती है? तो धान, मक्का, मूंगफली, कपास, ये किसमें आती है? खरीफ में। जायद में कौन सी आती है? ककड़ी, खीरा वगैरह, ये किसमें आता है? जायद में आता है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किससे रामसर प्रस्ताव संधि यानी रामसर कन्वेंशन संबंधित है? रामसर कन्वेंशन किससे संबंधित है? तो आर्द्र भूमि से संबंधित है, दलदली भूमि संरक्षण संबंधित है। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये रामसर कन्वेंशन कब हुआ था? तो ये 1971 में ईरान में हुआ था। और आर्द्र भूमि दिवस कब मनाया जाता है? 2 फरवरी को आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है। और वर्तमान में भारत में कुल कितने रामसर साइट हैं? तो 75 रामसर साइट हैं, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, तालचर कोयले की खान कहाँ पे है? तो ये कहाँ पे है? तो ऑप्शन कहाँ इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उड़ीसा राज्य में है ये तालचर कोयले की खान। और हम बात करें झारखंड में कौन सी खान खान है? तो झरिया, और छत्तीसगढ़ में कोरबा, और एक है नवेली, ये कहाँ पे है? तमिलनाडु में है। और पूछा जाए सर्वाधिक कोयला कहाँ पे होता है? तो उत्पादन की दृष्टि देखेंगे तो, तो छत्तीसगढ़ में होगा। उत्पादन कहाँ पे होता है? छत्तीसगढ़ में। और कोयला का सबसे ज़्यादा भंडारण कहाँ पे है? तो झारखंड में है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। इराक की राजधानी बगदाद किस नदी पर स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, टिग्रिस नदी, जिसे आप दजला नदी के नाम से जानते हैं। दजला और फरात नदी यानी यूफ्रेटस को क्या कहा जाता है? फरात नदी कहा जाता है। और इन्हीं दोनों नदियों से संबंधित है मेसोपोटामिया की सभ्यता। मेसोपोटामिया की सभ्यता किस नदी से संबंधित है? तो दजला और फरात नदी से। नेक्स्ट है 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में वह राज्य जहां न्यूनतम जनसंख्या घनत्व दर्ज किया गया वह है, तो वह कौन सा है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा अरुणाचल प्रदेश। यहाँ पे कितना है जनसंख्या घनत्व? तो 17 है। और सबसे ज्यादा कहाँ पे है? तो बिहार में, कितना? 1106। नेक्स्ट है दिनार किस देश की मुद्रा है? तो दिनार किस देश की मुद्रा है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा इराक की या मुद्रा है। चीन की मुद्रा की बात करें तो चीन की मुद्रा कौन सी है? युआन या रेनमिनबी चीन की मुद्रा है। और ईरान की मुद्रा क्या है? तोमान। इंडोनेशिया की मुद्रा क्या है? तो इंडोनेशियाई रुपया। और रियाल कहाँ की मुद्रा है? तो सऊदी अरब की। एक है दिरहम, दिरहम कहाँ की है? तो यूएई की मुद्रा है दिरहम। आप इसको भी ध्यान रखिए, इससे प्रश्न बनता है। अगला है इरावदी नदी इसमें जा मिलती है, तो इरावदी नदी किसमें जाके मिलती है? तो ये मिलती है बंगाल की खाड़ी में। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बंगाल की खाड़ी। और जो इरावदी नदी है ये कहाँ की नदी है? तो ये म्यांमार की नदी है, ठीक है, म्यांमार की नदी है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला नियाग्रा फॉल्स एरी झील के पानी को डैश में बहा देता है, तो ये नियाग्रा फॉल्स एरी झील के पानी को किसमें बहा देता है? तो ओंटारियो झील में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये जो नियाग्रा जलप्रपात कहाँ पे है? तो ये यूएसए, कनाडा और यूएसए की सीमा पर स्थित है। और ये किसमें बहाता है पानी? ओंटारियो में। पांच झीलें वहां पे हैं। कौन कौन सी झीलें हैं? कनाडा और आ, आ, कनाडा और अमेरिका के बीच में सीमा पर है सुपीरियर झील, मिशिगन झील, ईरी झील, ओंटारियो और ह्यूरन झील है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। एक प्रश्न और बनता है कि भारत का नियाग्रा किसे कहते हैं? तो चित्रकूट जलप्रपात को भारत का नियाग्रा कहते हैं। और ये इंद्रावती नदी पर स्थित है छत्तीसगढ़ में। आप इसको भी ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, सबसे अधिक प्याज उत्पादन कर, करने वाला राज्य कौन सा है? सबसे ज़्यादा प्याज कहाँ पे होता है? तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, पश्चिम बंगाल में सबसे ज़्यादा प्याज का उत्पादन होता है। वेस्ट बंगाल की बात करें तो यहाँ पे चावल और जूट का उत्पादन सर्वाधिक होता है। बिहार की बात करें तो बिहार में लीची और मखाना होता है। उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक सब्जी होता है। गेहूं का उत्पादन उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा होता है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला है, काली क्रांति का संबंध किससे है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ये कच्चे तेल और पेट्रोलियम संबंधित है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। मछली उत्पादन से कौन सी क्रांति संबंधित थी? तो नीली क्रांति। और सरसों उत्पादन से तो पीली क्रांति। नेक्स्ट है, देवसा दर्रा भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किसमें स्थित है? देवसा दर्रा पूछ रहा है कहाँ पे स्थित है, तो ये हिमाचल प्रदेश में है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हिमाचल प्रदेश में और कौन सा दर्रा स्थित है? तो सिपकिला दर्रा, रोहतांग, रोहतांग दर्रा, ये हिमाचल प्रदेश में स्थित है। उत्तराखंड, उत्तराखंड की बात करें तो यहाँ पे कौन सा है? तो माना नीति लिपुलेख, ये उत्तराखंड में स्थित है। सिक्किम में कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट, नाथुल, नाथुल्ला दर्रा और जेजेपला दर्रा कहाँ पे है? तो ये सिक्किम राज्य में स्थित है। और अरुणाचल प्रदेश में कौन सा है? बोमडीला दर्रा। कौन सा? बोमडीला दर्रा। आप इन सबको ध्यान रखिएगा, मैं रिविजन करवा दे रहा हूँ। अगला है, वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पे स्थित है? आप सभी को पता होना चाहिए। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बिहार में वाल्मीकि राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। मध्य प्रदेश की बात करें तो पेंच बांधव कहाँ पे स्थित है? कूनो, ये कहाँ पे? मध्य प्रदेश में। उड़ीसा में कौन से? सिमलीपाल, भितरकनिका। उत्तर प्रदेश में कौन सा है? दुधवा राष्ट्रीय पार्क। अगला प्रश्न है, गंगा ब्रह्मपुत्र डेल्टा क्षेत्र का वन निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो ये किस नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन बी सुंदरवन के नाम से यह जाना जाता है। और ये जो सुंदरवन डेल्टा है किसके, किसके द्वारा निर्मित होता है? तो गंगा और ब्रह्मपुत्र के द्वारा निर्मित होता है। और यहाँ पे सबसे ज्यादा कौन सी वनस्पति पाई जाती है? तो मैंग्रोव वनस्पति जाती है, मैंग्रोव वनस्पति यहाँ सबसे ज्यादा पाई जाती है। अगला प्रश्न, भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय कहाँ पे स्थित है? तो अब भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय स्थित है कलकत्ता में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, ब्रह्मपुत्र नदी बांग्लादेश में क्या कहलाती है? अभी पीछे मैंने बताया ना, ब्रह्मपुत्र नदी क्या कहलाती है? तो जमुना कहलाती है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाए। अरुणाचल प्रदेश में क्या कहलाती है? तो दिहांग कहलाती है, दिहांग कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश में। और ब्रह्मपुत्र कहाँ कहलाती है? तो असम में ब्रह्मपुत्र कहलाती है। और तिब्बत में क्या? सांगपो। आप इसको भी देख लीजिएगा, ठीक है। अगला है, रियाल मुद्रा इस देश से संबंधित है। तो रियाल मुद्रा किस देश, अभी पीछे मैंने बताया है, रियाल, रियाल कहाँ की मुद्रा है? तो ये सऊदी अरब की है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सऊदी अरब की मुद्रा कौन सी है? तो रियाल। और सऊदी अरब की राजधानी कौन सी है? तो रियाद है। रोमानिया की मुद्रा कौन सी है? तो ल्यूस, रोमानियाई ल्यूस यहाँ की मुद्रा है, ठीक है। और पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान रुपया। अंगोला की बात करें तो अंगोली, अंगोला, अंगोला का है क्वांजा, अंगोली क्वांजा है यहाँ की मुद्रा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिकी शोध संस्थान नीरी अवस्थित है। तो नीरी कहाँ पे अवस्थित है? तो हैदराबाद में स्थित है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, निम्न में से कौन दो नदियां अमरकंटक से उदित होती है? अब हम पीछे बताया ना कि नर्मदा, नर्मदा और सोन नदी कहाँ से निकलती है, तो ये कहाँ से निकलती है? अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती है। मैकाल पहाड़ी से, मैकाल पहाड़ी में स्थित है अमरकंटक, वहीं से यह निकलती है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, मध्य प्रदेश से। नेक्स्ट है, भारत की जनगणना 2011 के अनुसार सबसे बड़ी अनुसूचित जनजाति कौन सा है? ये प्रीवियस ईयर में करा चुका हूं मैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, भील जो है भारत की सबसे बड़ी अनुसूचित जाति। उसके बाद कौन सी है? उसके बाद गोंड है, उसके बाद संथाल है। नेक्स्ट है, सूची वन और सूची टू को सम्मिलित करिए। देखिए क्रांति के बारे में दिया है, खाद्य उत्पादन से संबंधित कौन सी क्रांति थी? तो हरित क्रांति। दुग्ध उत्पादन से श्वेत क्रांति। मत्स्य कौन सी थी? तो नीली क्रांति। उर्वरक से कौन सी? तो भूरी क्रांति। आप इसको मिला लीजिएगा, ठीक है। और 34 देखते हैं, सूची वन और सूची टू को सम्मिलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर को चुनिए। देख लीजिए, पर्वतीय दर्रा दिया है, दूसरी तरफ राज्य दिया है। माना अभी मैंने पीछे बताया, माना कहाँ पे है? तो ये उत्तराखंड में है। नाथुला कहाँ है? सिक्किम में है। और सिपकिला कहाँ है? तो ये हिमाचल प्रदेश में। जोजिला कहाँ है? तो ये कहाँ पे है? तो जम्मू कश्मीर में। और ये वर्तमान में लद्दाख में स्थित है, तो आप इसके हिसाब से मिला लीजिएगा। नेक्स्ट है, अगला देखते हैं, अगला प्रश्न है कौन सा नंबर का आपकी बार? तो 35 नंबर पहुंच गए हम लोग। निम्नलिखित में से किस नगर में अलकनंदा और भागीरथी मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं? तो ये कहाँ पे नि-, नि-, मिलती हैं? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, देवप्रयाग। ध्यान रखिए, ये जो भागीरथी निकल, पहले भागीरथी के नाम से निकलती है, उसके बाद जब अलकनंदा इसमें मिलती है तब ये गंगा के नाम से जानी जाती है। तो कहाँ पे? देवप्रयाग में। और हम कुछ और की बात करते हैं। देखिए पंचप्रयाग का नाम सुना होगा आपने। देखिए जब अलकनंदा, अलकनंदा मेन है, ठीक है, अलकनंदा और भागीरथी मिलती है देवप्रयाग। उसके बाद अलकनंदा अगर नंद प्रयाग मिलती है तो नंद प्रयाग, नंदाकिनी मिलती है तो नंद प्रयाग, और अगर इससे पिंडार नदी मिलती है तो कर्ण प्रयाग, और इससे धौली गंगा मिलती है तो विष्णु प्रयाग, और मंदाकिनी मिलती है तो रुद्रप्रयाग। आप इसको ध्यान रखिए, इससे प्रश्न बनता है। एक प्रश्न और बनता है कि, कि बिहार में गंगा नदी कितने जिलों से होकर बहती है? तो 12 जिलों से, ठीक है, आप इसको भी ध्यान रखिए। और सबसे ज्यादा पटना जिले में यह बहती है, आप इसको ध्यान, और सबसे कम समस्तीपुर जिले में, ठीक है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, हीराकुंड बांध किस नदी पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, तो हीराकुंड आप सभी को पता होना चाहिए, ऑप्शन डी या महानदी पर स्थित है। और कहाँ पे है? तो ये उड़ीसा राज्य में स्थित है। कहाँ पे? उड़ीसा राज्य में। दामोदर नदी की बात करें तो इसे बंगाल का शोक कहा जाता है। बराकर नदी ये दामोदर की सहायक नदी है, और हुगली नदी ये कोलकाता बंदरगाह इसी पर स्थित है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कृषि अनुसंधान प्रबंध अकादमी कहाँ पे स्थित है? तो ये कहाँ पे स्थित है? तो ये हैदराबाद में स्थित है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, एक ग्रह, एक ग्रह की अपने कक्षा में सूर्य से न्यूनतम दूरी को क्या कहा जाता है? तो इसे क्या कहते हैं हम समझ लेते हैं। जैसे पृथ्वी के परिप्रेक्ष्य में समझते हैं। देखिए ये मान लीजिए चक्र और ये सूर्य है, अगर देखिए दूर है, ये ग्रह है, ठीक है, दूर है पृथ्वी, जब सबसे ज्यादा दूरी पे होगा तो दूरी पे होता है तो उसे क्या कहा जाता है? उसे अपसौर कहा जाता है, ठीक है, अपसौर कहा जाता है। अगर नजदीक हो कोई ग्रह, जब सूर्य के सब सर्वाधिक नजदीक होता है तो उसे क्या कहता कहा जाता है? तो उसे, अ, उपसौर कहा जाता है। क्या कहा जाता है? उपसौर। तो यहाँ न्यूनतम पूछा है तो न्यूनतम क्या हो जाएगा? उपसौर हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अब पृथ्वी की सबसे निकट कब आती है सूर्य के? तो यानी उपसौर की घटना कब होती है पृथ्वी परिप्रेक्ष्य में? तीन जनवरी को होती है। कब? तीन जनवरी को उपसौर होता है और अपसौर चार जुलाई को होता है। आप इसको भी ध्यान रखिए, कभी कभी डेट भी पूछ लिया जाता है। नेक्स्ट है, कुमायूं हिमालय निम्नलिखित में से किन नदियों के बीच स्थित है? नदियों के आधार पर हिमालय को चार भागों में बांटा गया है। ठीक, कौन कौन से हैं? एक तो है पंजाब हिमालय, दूसरा है कुमायूं हिमालय और तीसरा है नेपाल हिमालय और चौथा है असम हिमालय। आप इसको ध्यान से समझिएगा। ये जो पंजाब हिमालय है किस नदी के बीच में स्थित है? तो सिंधु नदी और सतलज नदी, सिंधु और सतलज के बीच जो हिमालय है उसे क्या कहा जाता है? उसे पंजाब हिमालय कहा जाता है। और सतलज और काली नदी के बीच में के जो हिमालय है उसे क्या कहा जाता है? कुमायूं नदी कहा जाता है। और काली और तिस्ता के बीच जो हिमालय उसे तो काली उसे नेपाल हिमालय कहा जाता है। और तिस्ता और ब्रह्मपुत्र के, के बीच का जो हिमालय है उसे क्या कहा जाता है? उसे असम हिमालय कहा जाता है। तो पूछ रहा है कुमायूं हिमालय, कुमायूं हिमालय तो सत, आ, किसके बीच? सतलज और काली के बीच। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है डैश महासागर दुनिया के पांच प्रमुख महासागरों में सबसे उथला है। तो सबसे उथला कौन सा है? तो आर्कटिक महासागर सबसे उथला है। अगर बात करें सबसे गहरा कौन सा है तो प्रशांत महासागर सबसे गहरा है। और इसी प्रशांत महासागर में ही मेरियाना गर्त भी है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, प्राकृतिक रेशम की कितनी मुख्य किस्में हैं? किस्में पूछा है, किस्में किस्म होगा, किस्म मतलब प्रजाति। तो प्राकृतिक रेशम की कितनी प्रजातियां हैं? तो मुख्य रूप से चार प्रजातियां हैं। कौन कौन सी हैं? देखिए आप नोट करिएगा, मलबरी, टसर, मूंगा और ईरी। जो ये टसर है ये दो, ये भी दो प्रकार के, एक है ट्रॉपिकल टसर, एक है ओप टसर। ठीक है, वैसे पांच होती है लेकिन मुख्यतः चार होती है। कौन कौन सी? मलबरी, टसर, मूंगा और ईरी। जो मलबरी है, मलबरी भारत में सबसे ज्यादा इसी का उत्पादन होता है, मलबरी का होता है। तो इसका हो जाएगा ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चार। और ईरी जो है, ईरी का जो है सबसे कम उत्पादन होता है भारत में। एक प्रश्न और बनता है कि रेशम अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ पे स्थित है? तो ध्यान रखिए बहरामपुर में स्थित है। कहाँ पे? बहरामपुर में। और ये कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल में है। और रेशम के उत्पादन में प्रथम स्थान किसमें है? विश्व में। तो विश्व में चीन का स्थान है। और दूसरे स्थान पे कौन है? तो भारत है। भारत में कौन सा राज्य सर्वाधिक रेशम का उत्पादन करता है? तो कर्नाटक करता है। अगला है पनामा नहर किसे जोड़ती है? तो पनामा नहर किसे जोड़ती है? तो ये जोड़ती है प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर। कौन किसमें है? प्रशांत महासागर को अटलांटिक महासागर। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये कहाँ है? तो पनामा देश में है। अब ठीक है, नेक्स्ट है भारत का सक्रिय ज्वालामुखी देश द्वीप कौन सा है? तो सक्रिय ज्वालामुखी कौन सा है भारत का? एकमात्र है, ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है बैरन द्वीप। कहाँ पे है? अंडमान निकोबार में स्थित है। नेक्स्ट है जवाहर सुरंग कहाँ से गुजरती है? तो जवाहर सुरंग जो है ये बनिहाल दर्रे से गुजरती है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहाँ? बनिहाल दर्रे से।
बात करें अगर हम पीर पंजाल, तो ये कहाँ पे है? जम्मू कश्मीर में। ये जो बुर्जिला ये दर्रा है तो कहाँ पे है? लद्दाख में। जोजिला कहाँ है? तो ये ये भी लद्दाख में है वर्तमान में। नेक्स्ट है मक्का किस देश में स्थित है? तो मक्का कहाँ पे है? मक्का में देना कहाँ, तो ये कहाँ पे मक्का? आप सभी को पता है सऊदी अरब में यह स्थित है। सऊदी अरब की राजधानी क्या है? रियाद है। अगला प्रश्न, जापान की संसद कहलाती है, ये कई बार प्रश्न बनता है इसे। तो जापान की संसद को क्या कहा जाता है? डायट कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये कोर्टेस किस किस देश के संसद को कहा जाता है? तो स्पेन की संसद को कहा जाता है। और सेजिम किस देश के संसद कहा जाता है? पोलैंड के संसद को सेजिम कहा जाता है। और डेल किसके कहा जाता है? तो आयरलैंड के संसद को क्या कहा जाता है? डेल कहा जाता है। कुछ और बता रहा हूँ, मजलिस किसे कहा जाता है? तो ये मालदीव और ईरान के संसद को मजलिस कहा जाता है। एक पूछा जाता है ड्यूमा, ड्यूमा किस देश के संसद को कहा जाता है? तो रूस के। और एक है सोरा, सोरा किस देश के संसद को कहा जाता है? तो अफगानिस्तान के संसद को कहा जाता है। आप इसको ध्यान रखिएगा। अलग किस देश में सर्वाधिक टाइम जोन है? टाइम जोन सर्वाधिक किस देश में है? तो फ्रांस में है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखिए दो प्रश्न बनते हैं, एक पूछा जाता है सबसे ज्यादा देशांतर किस देश में है, यानी सबसे ज्यादा देशांतर किस देश में है? तो रूस में सबसे ज्यादा देशांतर है। एक प्रश्न बनता है सबसे ज्यादा अक्षांश किस देश में है? अक्षांश जो है चिली में है। नेक्स्ट है दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, पूछ रहा है दक्षिण अमेरिका की जो है सबसे लंबी नदी कौन सी है? आप सभी को पता है अमेजन, अमेजन जो है दक्षिण अमेरिका की सबसे लंबी नदी है, ठीक। और ये आयतन की दृष्टि से सबसे बड़ी नदी है। आयतन की दृष्टि से विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? तो अमेजन नदी है। नील नदी, नील नदी अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी है। कौन सी? अफ्रीका की, और विश्व की भी सबसे बड़ी नदी है नील नदी। और ये कहाँ से निकलती है? तो विक्टोरिया झील से यह निकलती है। टेम्स नदी तो लंदन इसी के किनारे बसा है, तो इंग्लैंड में है ये। सिंधु नदी आप सभी को पता है भारत पाकिस्तान में बहती है। अब अगला देखते हैं, रेगुर मिट्टी इस नाम से जाने जाती है। तो रेगुर मिट्टी किस नाम से जानी जाती है? इसे का, काली मिट्टी। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका एक और नाम है कपासी मिट्टी, और इसे स्वतः जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है। और ये किसके लिए उपजाऊ होती है? तो ये किसके लिए? कपास के लिए सर्वाधिक उपजाऊ होती है। यह विशाल चट्टानों से निर्मित होती है। अगला है थार के मरुस्थल की सिंचाई करने वाली इंदिरा गांधी नहर का उद्गम कहाँ से होता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इंदिरा गांधी नहर का उद्गम कहाँ से होता है? तो ये हरिके बैराज से होता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। हरिके बैराज कहाँ? तो सतलज और ब्यास नदी पर है हरिके बैराज, और ये यहीं से इंदिरा गांधी नहर निकलती है, और ये भारत की सबसे बड़ी नहर है। अगला है उपसौर की स्थिति बनती है। देखिए प्रश्न आ गया ना, मैं पूछ बता रहा था अभी, उपसौर कब होता है? जब कोई भी ग्रह यानी पृथ्वी, पृथ्वी को मान लेते हैं, पृथ्वी जब सूर्य के सर्वाधिक नजदीक होती है, पृथ्वी जब सूर्य के सर्वाधिक नजदीक होती है तो क्या होता है? तो उपसौर की घटना होता है। और ये कब होता है? तीन जनवरी को होता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और अपसौर कब होता है? जब सबसे दूर होता है, कब होता है? चार जुलाई को होता है अपसौर। अगला सुमात्रा द्वीप स्थित है, आप सभी को पता होना चाहिए कहाँ पे है, तो ये हिंद महासागर में है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, इंडोनेशिया में है ये, ठीक है। नेक्स्ट है निम्नलिखित क्षेत्रों में किसमें बुशमैन जनजाति पाई जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बुशमैन जाति कहाँ पाई जाती है? तो ये प्रीवियस क्वेश्चन में मैं कराया था। कहाँ पाई जाती है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा, कालाहारी मरुस्थल में बुशमैन जनजाति पाई जाती है। कहाँ पे है? तो ये अफ्रीका के बोत्सवाना में है। कहाँ पे? बोत्सवाना में। और हम सहारा मरुस्थल की बात करें तो विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है। कहाँ पे है? अफ्रीका में है। गोबी मरुस्थल चीन और मंगोलिया में है। थार मरुस्थल भारत में है। नेक्स्ट है करेवा की मिट्टी जो जाफरान यानी केसर की एक स्थानीय किस्म की खेती के लिए उपयोगी है, कहाँ पाई जाती है? करेवा मिट्टी। करेवा मिट्टी में क्या होता है? केसर होता है। तो ये कहाँ पूछ रहा है, कहाँ पाई जाती है? तो कश्मीर में सर्वाधिक जम केसर कहाँ पर होता है? जम्मू कश्मीर में होता है सर्वाधिक केसर। अब विश्व में पूछा जाए सर्वाधिक केसर कहाँ पे होता है? तो ईरान में होता है। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, ब्लू माउंटेन पर्वत शिखर भारत के किस राज्य में स्थित है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो ब्लू माउंटेन ये कहाँ पे स्थित है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, मिजोरम राज्य में स्थित है। मिजोरम म्यांमार की सीमा पर है ये। अगला दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की महिला साक्षरता दर कितनी थी? आप जनगणना के बारे में जरूर ध्यान रखिएगा, इससे प्रश्न हर एग्जाम में बनता है इससे प्रश्न। दो हजार ग्यारह की जनगणना के अनुसार भारत की महिला जनगणना, सॉरी महिला साक्षरता दर कितनी है? तो महिला साक्षरता दर कितनी है? तो पैंसठ, साढ़े पैंसठ। तो ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पुरुष की बात करें तो बयासी, बयासी दशमलव एक चार परसेंट है पुरुष की साक्षरता। अगर टोटल की बात करें भारत की कितनी है तो चौहत्तर परसेंट है। ठीक है, आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, भारत में यारलुंग जांगबो नदी किसके नाम से जानी जाती है? देखिए जो ये यारलुंग जांगबो नदी है इसे ये चीन में कही जाती है, ब्रह्मपुत्र नदी को। ठीक है, चीन में से ब्रह्मपुत्र नदी को चीन में क्या कहा जाता है? यारलुंग जांगबो नदी कहा जाता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर से रिवीजन करा दे रहा हूँ, असम में से ब्रह्मपुत्र और अरुणाचल प्रदेश में क्या कहा जाता है? इसे दिहांग कहा जाता है। और बांग्लादेश में क्या कहा जाता है? तो जमुना कहा जाता है। आप इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? देखिए दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप कौन सा है? ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है ग्रीनलैंड। ध्यान देखिए ग्रीनलैंड सबसे बड़ा, उसके बाद न्यू गिनी आता है, उसके बाद बोर्नियो आता है, उसके बाद मेडागास्कर आता है। आप क्रम भी ध्यान रखिए। अगला, भारत में ऊनी, प्रथम ऊनी कपड़ों की मिल कहाँ खोली गई थी? देखिए आप लुधियाना मत लगा दीजिए, तो भारत में प्रथम ऊनी कपड़ों की मिल कहाँ खोली गई थी? कानपुर में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कब खोली गई थी? तो अठारह सौ छिहत्तर में खोली गई थी। कब? अठारह सौ छिहत्तर में। और दूसरी खोली गई थी अठारह सौ इक्यासी में, धारीवाल पंजाब में खोली गई थी। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत का प्राकृतिक बंदरगाह नहीं है? अभी पीछे मैंने बताया कृत्रिम बंदरगाह यानी मैन मेड बंदरगाह कौन सा है? तो चेन्नई बंदरगाह। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बाकी कांडला कहाँ पे है? गुजरात में। पारादीप उड़ीसा, मुंबई मुंबई में है, आप इसको ध्यान रखिएगा, मुंबई सबसे बड़ा है। नेक्स्ट है, कोडरमा डैश के खनन के लिए जाना जाता है। तो कोडरमा की खाने किसके लिए जाना जाता है? तो ये अभ्रक के लिए जाना जाता है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक है, और भारत में सबसे ज्यादा अभ्रक कहाँ पे होता है? तो आंध्र प्रदेश में होता है। कहाँ पे? आंध्र प्रदेश में। अब विश्व की बात करें तो विश्व में कहाँ पे होता है? तो भारत में विश्व, भारत में सर्वाधिक होता है अभ्रक का उत्पादन। संगमरमर से संबंधित खनन कौन सा है, खाद्यान्न कौन सा है? तो आप इसको ध्यान रखिएगा, संगमरमर से मकराना, कौन सा? मकराना ध्यान रखिएगा क्षेत्र। ये कहाँ पे है? तो राजस्थान में स्थित है। और तांबे से संबंधित है खेजड़ी और मलाजखंड। खेजड़ी कहाँ पे है? राजस्थान में। और मलाजखंड कहाँ पे है? तो ये मध्य प्रदेश में है, आप इसका ध्यान रखिएगा। चूना पत्थर तो मध्य प्रदेश में। अगला देखते हैं, श्रीहरिकोटा द्वीप अवस्थित है। मोस्ट इंपॉर्टेंट प्रश्न है, श्रीहरिकोटा द्वीप यहीं से हमारा चंद्रयान थ्री को लॉन्च हुआ था। और ये कहाँ पे स्थित है? तो ये पुलिकट झील के समीप स्थित है। कहाँ पे? पुलिकट झील के समीप। कहाँ पे? तो ये आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है। आंध्र प्रदेश राज्य में स्थित है पुलिकट झील। है दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आप इसको ध्यान रखिएगा। कौन सी है? ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अन्नामुड़ी। अन्नामुड़ी दक्षिण भारत की सबसे ऊंची चोटी है। इसकी ऊंचाई कितनी है? तो छब्बीस सौ पंचानवे मीटर इसकी ऊंचाई है। और किस राज्य में है? केरल में। पर्वत श्रृंखला की बात करें तो अन्नामलाई पे है, अन्नामलाई पर्वत श्रृंखला पे है, आप इसको ध्यान रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगला प्रश्न है, स्वर्णिम चतुर्भुज परियोजना का संबंध किस विकास से है? तो ये प्रीवियस ईयर में आ चुका है। किससे है? तो ये राजमार्ग संबंधित है। और ये किससे संबंधित था? तो ये महानगरों को, चार महानगरों को जोड़ता है। ये दिल्ली, उसके बाद फिर मुंबई, उसके बाद चेन्नई, उसके बाद कोलकाता, कोलकाता से फिर दिल्ली, ठीक है। इसे ही स्वर्णिम चतुर्भुज योजना कहते हैं। अगला प्रश्न है, शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? शुष्क भूमि के लिए सर्वाधिक उचित फसल कौन सी है? ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा मूंगफली। मूंगफली सबसे ज्यादा किस राज्य में होती है? तो गुजरात राज्य में स्थित है, होती है। और जूट कहाँ पे होता है सर्वाधिक? तो जूट कहाँ पे होता है? तो पश्चिम बंगाल में होता है। और गन्ना कहाँ होता है? तो सर्वाधिक गन्ना कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में। गेहूं कहाँ होता है? उत्तर प्रदेश में। नेक्स्ट है, निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? तो किसका उद्गम जो है भारत में नहीं है? तो इसका राइट आंसर हो जाए ऑप्शन ए, सतलज नदी का उद्गम जो है भारत में नहीं है। तो कहाँ पे होता है? तो ये राकसताल झील से निकलती है। कहाँ से? राकसताल झील तिब्बत से। और ये पूछा जाता है कि किस दर्रे से ये भारत में प्रवेश करती है? तो शिपकिला दर्रा से यह भारत में प्रवेश करती है। आप इसको ध्यान रखिए, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। अगर हम बात करें चेनाब नदी की, तो कहाँ से निकलती है? तो बारालाचा दर्रा से निकलती है। और ब्यास नदी कहाँ से निकलती है? तो ब्यास कुंड नदी, ब्यास कुंड झील से निकलती है। रावी नदी और रोहतांग दर्रे से निकलती है। नेक्स्ट है, पेरू की राजधानी है। तो पेरू की राजधानी क्या है? तो लीमा है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ये लापाज कहाँ की राजधानी है? तो बोलिविया की राजधानी है लापाज। और क्यूटो, क्यूटो कहाँ पे है? इक्वाडोर। कहाँ पे? इक्वाडोर में है। और बोगोटा, सॉरी इक्वाडोर की राजधानी है बोगोटा, बोगोटा ये कोलंबिया की राजधानी है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस पहाड़ी पर पूर्वी घाट पश्चिमी घाट से जुड़ते हैं? ध्यान रखिए, जैसे ये है प्रायद्वीपीय भारत, तो इधर जो है ये पश्चिमी घाट है और इधर है क्या? पूर्वी घाट। कह रहा है किस पहाड़ी पर दोनों मिलते हैं, तो यहाँ पे है नीलगिरी, नीलगिरी पे जो है ये दोनों मिलते हैं, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी नीलगिरी पहाड़ी। और ये कहाँ पे है? तमिलनाडु में। इस पे एक जनजाति निवास करती है, टोडा जनजाति। आप इसको ध्यान रखिए, एग्जाम में प्रश्न बनता है। अगला है कर्क रेखा इस राज्य के मध्य से नहीं गुजरती है। आप सभी को पता होना चाहिए कि कर्क रेखा कितने राज्यों से होकर गुजरती है, तो आठ राज्यों से होकर गुजरती है। कौन कौन से? मिजोरम, त्रिपुरा, पश्चिम बंगाल, उसके बाद कौन सा? राजस्थान, मध्य प्रदेश, गुजरात और छत्तीसगढ़, झारखंड, आठ राज्यों से गुजरता है। आप इसको ध्यान रखिएगा। और किससे नहीं गुजरता है? तो बिहार से। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, लघु हिमालय स्थित है मध्य में। लघु हिमालय किसके मध्य में स्थित? देखिए इधर तो पहले कौन सा हिमालय पड़ता है? पहले ट्रांस हिमालय पड़ता है, उसके बाद फिर महान हिमालय पड़ता है, उसके बाद लघु हिमालय, उसके बाद शिवालिक हिमालय पड़ता है। तो कह रहा है कि कौन सा हिमालय लघु हिमालय स्थित है किसके बीच में? तो लघु हिमालय किसके बीच में है? तो ये महान हिमालय और शिवालिक श्रेणी के बीच में स्थित है। महान हिमालय और शिवालिक शिवालिक श्रेणी, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, भारत का इनमें से कौन सा अवसंरचना क्षेत्र भारतमाला परियोजना से संबंधित है? आप सभी को पता होना चाहिए भारतमाला परियोजना किससे संबंधित है, तो सड़क से संबंधित है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, दुनिया का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? तो दुनिया का सबसे शुष्क स्थान अटाकामा मरुस्थल है। तो अटाकामा कहाँ पे? चिली में। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कहीं का आपको अटाकामा भी मिलेगा, डायरेक्ट मिलेगा, तो आप इसको ध्यान रखिएगा, अटाकामा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन बायोस्फीयर रिजर्व का सुरक्षित जीवमंडल नहीं है? कह रहा है कौन सा बायोस्फीयर रिजर्व नहीं है, तो कौन सा नहीं है? तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा काजीरंगा। काजीरंगा कहाँ पे है? असम में, यह गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है, भारत में संघ शासित प्रदेशों की संख्या कितनी है? तो वर्तमान में कितनी है? तो आठ है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। कौन कौन सा है? तो सबसे बड़ा कौन सा है? लद्दाख है। कौन सा? लद्दाख सबसे बड़ा है। उसके बाद देखिए लद्दाख है, जम्मू कश्मीर, दिल्ली, पांडुचेरी, चंडीगढ़, लक्षद्वीप, दादरा नगर हवेली और अंडमान। टोटल कितने हो गए? आठ है। अगर पूछा जाए सबसे बड़ा कौन सा है तो लद्दाख सबसे बड़ा है क्षेत्रफल की दृष्टि से। और क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे छोटा कौन सा है? तो लक्षद्वीप सबसे छोटा है। और जनसंख्या की दृष्टि से पूछा जाए तो जनसंख्या की दृष्टि से दिल्ली सबसे बड़ी है, और सबसे कम पूछा जाए तो लक्षद्वीप। आप इसको भी ध्यान रखिएगा। अगला प्रश्न है, नदियों द्वारा द्वारा मिट्टी का जमाव कहलाता है। तो नदियों द्वारा मिट्टी का जमाव क्या कहलाता है? देखिए एलुवियल, एलुवियल सॉइल आपने सुना होगा, तो जलोढ़ मिट्टी, इसी को कहते हैं जलोढ़ मिट्टी। देखिए इंग्लिश भी दे दिया है, तो जलोढ़ मिट्टी। और इसे किसना और किस नाम से जानते हैं? काप कछारी मृदा के नाम से भी जानते हैं। और ये दो प्रकार की होती है, कौन सी? एक खादर होता है, एक बांगर होता है। खादर क्या होता है? जो नवीन जलोढ़ होते हैं उसे खादर कहते हैं, जो पुरानी जलोढ़ होते हैं उसे बांगर कहते हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से सूर्योदय सबसे पहले कहाँ होता है? पहले बताइए सूर्योदय का देश किसे कहा है, किसे कहा जाता है? तो जापान को कहा जाता है। जापान की राजधानी टोक्यो, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला कौन सी विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है? विश्व की सर्वाधिक गहरी झील कौन सी है? बैकाल झील, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बैकाल झील कहाँ पे है? तो रूस में स्थित है, आप इसको ध्यान रखिएगा। और हम बात करें विक्टोरिया झील की, तो विक्टोरिया झील कहाँ पे है? पीछे मैंने बताया था अफ्रीका में है और इसी से नील नदी निकलती है। टिटिकाका झील कहाँ पे है? दक्षिण अमेरिका में। अमृत सागर झील कहाँ पे? ये जॉर्डन और इजराइल की सीमा पर स्थित है। अगला है दुनिया का सबसे आर्द्र स्थान कहाँ पे है? तो दुनिया का सबसे आर्द्र स्थान कहाँ पे है? तो मानसीराम में सबसे ज्यादा बारिश होती है, तो एशिया में, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। केसर का मुख्य उत्पादक राज्य कौन सा है? सर्वाधिक केसर कहाँ से होता है? पीछे मैं बता चुका हूँ, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और यहीं विश्व की बात करें तो कहाँ पे? ईरान में होता है। अगला भारत में सर्वाधिक वर्षा प्राप्त करने वाला स्थान कहाँ पे है? तो मानसीराम में है, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल क्या है? उत्तर प्रदेश का राजकीय फूल क्या है? ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा पलास। पलास उत्तर प्रदेश का राष्ट्रीय फूल है। और भारत का क्या है? तो भारत का कमल है। बिहार की बात करें तो बिहार का क्या है? तो बिहार का गेंदा है। क्या है? गेंदा है। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से किस फसल की खेती भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल में होती है? सर्वाधिक क्षेत्रफल में किसकी होती है? तो धान की होती है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है जम्मू और कश्मीर की शासकीय भाषा कौन सी है? तो कौन सी है? डोंगरी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला है भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? भारतीय सड़क प्रणाली का विश्व में कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दूसरा स्थान, पहला स्थान किसका है? तो अमेरिका का है। अगला है सहारा रेगिस्तान किस महाद्वीप में स्थित है? सहारा कहाँ पे है? तो अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला पुस्ताज या पुष्टा घास के प्रदेश कहाँ पाए जाते हैं? पुस्ताज घास के मैदान कहाँ पाए जाते हैं? ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा हंगरी में। और ऑस्ट्रेलिया में कौन से घास के मैदान पाए जाते हैं? तो ऑस्ट्रेलिया में डाउन्स पाया जाता है। कौन सा? डाउन्स। अर्जेंट अर्जेंटीना में पंपास। वेनेजुएला में क्या पाया जाता है? लानोज घास के मैदान पाए जाते हैं। लानोज कहाँ पे पाए जाते हैं? तो वेनेजुएला में पाया जाता है। प्रेरी पूछा जाता है, प्रेरी कहाँ पाया जाता है? तो ये उत्तरी अमेरिका में पाया जाता है। एक है वेल्स, वेल्स कहाँ पे होता है? तो ये अफ्रीका में। एक है स्टेपी, स्टेपी तो यूरोप का शीतोष्ण घास के मैदान को स्टेपी कहते हैं। अगला है जापान की मुद्रा क्या है? तो जापान की मुद्रा क्या है? अभी पीछे मैं बताया था, तो ये है ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। दिरहम कहाँ की है? दिरहम कहाँ का है? तो ये की मुद्रा है। युआन कहाँ का है? तो चीन का है। और क्रोनर कहाँ की मुद्रा है? तो ये स्वीडन की मुद्रा है। कहाँ की? स्वीडन की मुद्रा है। अगला प्रश्न है नरोरा नाभिकीय शक्ति केंद्र यहाँ स्थित है, तो कहाँ पे स्थित है? तो उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। महाराष्ट्र में कौन सा है? तारापुर में, तारापुर स्थित है। कर्नाटक में कौन सा है? तो कैगा स्थित है। नेक्स्ट है जारवा जनजाति कहाँ पाई जाती है? मोस्ट इंपॉर्टेंट, तो जारवा कहाँ पाई जाती है? अंडमान निकोबार में पाई जाती है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। एक है शैंपेन जनजाति, कहाँ कौन सी शैंपेन जनजाति कहाँ पाई जाती है? तो ये भी अंडमान में पाई जाती है। अगला है कुचिपुड़ी किस प्रदेश का लोक नृत्य है? ऑप्शन देख लेते हैं किस प्रदेश का कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश से है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी करेक्ट आंसर हो जाएगा कुचिपुड़ी। टोटल कुल कितने शास्त्रीय नृत्य हैं? तो आठ शास्त्रीय नृत्य हैं। तमिलनाडु की बात करें, तमिलनाडु में का शास्त्रीय नृत्य कौन सा है? तमिलनाडु का तो भरतनाट्यम तमिलनाडु का है। केरल का, केरल का दो शास्त्रीय नृत्य है, एक कथकली है और दूसरा मोहिनी अट्टम है। कथक कहाँ का है? तो उत्तर प्रदेश का है, उत्तरी भारत का कथक है। और मणिपुरी, मणिपुरी कहाँ है? तो मणिपुर का। एक पूछा जाता है सत्रिया, ये बहुत पूछा जाता है प्रश्न, तो सत्रिया कहाँ का है? तो असम का है। और आठवां है उड़ीसी, उड़ीसी कहाँ का है? तो उड़ीसा राज्य का है। अगला, भारत में श्वेत क्रांति के पिता कौन कहा जाता है? श्वेत क्रांति के पिता किसे कहा जाता है? तो श्वेत क्रांति किससे संबंधित था? दूध से संबंधित। और तो किसे कहा जाता है? ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और बात करें हम एम एस स्वामीनाथन की, तो इन्हें हरित क्रांति का जनक कहा जाता है। अगला है, वह एक ठंडी और शुष्क वायु है। शुष्क वायु पूछा है, ठंडी और शुष्क वायु कौन सा है? ये बोरा, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बोरा। ये इटली और युगोस्लाविया को सर्वाधिक प्रभावित करती है बोरा। और ये और हरिकेन क्या है? तो ये अमेरिकी, अमेरिका चक्रवात है, अमेरिका में कहा जाता है। और टोर्नेडो ये भी चक्रवात है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मृदा नदियों द्वारा जमा की जाती है? कौन सी मृदा नदियों द्वारा जमा की जाती है? पीछे प्रश्न आ चुका है, जलोढ़, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला, पूगा घाटी कहाँ स्थित है? पूगा घाटी कहाँ पे स्थित है? ऑप्शन हो जाएगा लद्दाख, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन नकदी फसल नहीं है? तो नकदी फसल कौन सी नहीं है? ऑप्शन सी ज्वार जो है नकदी फसल नहीं है। कैसी फसल है? तो ये खाद्यान्न फसल है, ठीक है, खाद्यान्न फसल है। ज्वार, गेहूं ये सब खाद्यान्न फसल होते हैं। अगला है, ज्वालामुखी रिंग ऑफ फायर या घेरा किस महासागर में स्थित है? बहुत पूछा जाता है यह प्रश्न, कहाँ पे स्थित है? प्रशांत महासागर, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन प्रशांत महासागर का एक गर्म महासागर है? देखिए गर्म जलधारा होगा, जलधारा यानी करंट दिया है, तो कौन सा है? गर्म पूछा है तो हो जाएगा ऑप्शन ए क्यूरोसिया जलधारा, ये प्रशांत महासागर की गर्म जलधारा। बाकी हम्बोल्ट, लेब्राडोर, कैनेरी ये ठंडी जलधारा है। और ये जो हम क्या कहते हैं हम्बोल्ट है और कैनरी है, ये अटलांटिक महासागर की जलधारा है। अगला प्रश्न है, सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है। सर्वाधिक जैव विविधता कहाँ पाई जाती है? वैसे तो पश्चिमी घाट में पाई जाती है, तो पश्चिमी घाट में कहाँ शांत घाटी स्थित है, तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, शांति घाटी केरल में है ये, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र भारत का जैव विविधता अति क्षेत्र? देखिए प्रश्न आ गया, तो पश्चिमी घाट में सबसे ज्यादा होता है, क्या होगा? ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, पश्चिमी घाट में। अगला है, चिल्का झील स्थित है। चिल्का झील कहाँ पे स्थित है? तो चिल्का झील उड़ीसा में स्थित है, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और ये खारे पानी की सबसे बड़ी झील है और भारत की भी सबसे बड़ी झील है चिल्का झील। दोस्तों ये रहे आज के प्रश्न। Thank you for watching.